हेलो दोस्तों, जो लोग भी डोमेस्टिक या फिर इंटरनेशनल फ्लाइटों से ट्रैवल करने वाले हैं, ऐसे सभी लोगों के लिए यहाँ पर एयरलाइंस और ट्रैवलिंग से कुछ ज़रूरी खबरें सामने आ रही है, जिसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आ रही इन सारी लेटेस्ट खबरों की जानकारी आप सभी को मिल सके। पहली बड़ी खबर यहाँ पर यूएस को लेकर जान लेते हैं। आपको बता दें कि बढ़ते हुए ओमिक्रॉन के केसेस को देखते हुए यहाँ पर यूएस की गवर्नमेंट ने 2000 फ्लाइटों को कैंसिल कर दिया है। इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चले कि पिछले चार से पाँच दिनों में ओमिक्रॉन के केसेस को देखते हुए ही लगभग 12,000 फ्लाइटें कैंसिल हो चुकी है, जिससे कि जो लोग भी इन 12,000 फ्लाइटों से ट्रैवल करने वाले थे वो सभी लोग इन फ्लाइटों के कैंसिल होने से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए हैं। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगली अपडेट यहाँ पर WHO को लेकर जान लेते हैं। तो आपको बता दें कि WHO की तरफ से यहाँ पर ये जानकारी दी गई है कि साउथ अफ्रीका ही पहला ऐसा देश था जिसने कि 24 नवंबर को ओमिक्रॉन केसेस के बारे में सारी दुनिया को जानकारी दी थी। तो अब वहाँ पर साउथ अफ्रीका में ओमिक्रॉन के केसेस में धीरे धीरे गिरावट आनी शुरू हो गई है, लेकिन वहीं यूके और यूएस में इस समय ओमिक्रॉन के केसेस काफ़ी तेज़ी से फैलता जा रहा है, जिस कारण से यूके और यूएस जैसे देशों ने अपनी फ्लाइटों को कैंसिल करना शुरू कर दिया है। इसके साथ साथ दोस्तों अगली बड़ी अपडेट यहाँ पर Delhi Airport को लेकर जान लेते हैं। तो आपको बता दें कि जो लोग भी Delhi Airport पर अब ट्रैवल करने वाले हैं उन सभी लोगों के लिए यहाँ पर एक बहुत अच्छी खबर सामने आ गई है, क्योंकि Delhi Airport पर कोरोना वायरस टेस्ट कराने का खर्चा अब यहाँ पर कम हो गया है। जी हाँ दोस्तों, पहले कोरोना वायरस टेस्ट कराने का खर्चा जो कि तीन हज़ार चार सौ रुपये पड़ता था, उसको कम करके अब यहाँ पर दो हज़ार नौ सौ रुपये कर दिया गया है। तो यदि आप आप Delhi Airport पर ट्रैवल करेंगे तो अब आपका रैपिड कोरोना वायरस टेस्ट केवल दो हज़ार नौ सौ रुपये में ही हो जाएगा। लेकिन Delhi Airport से एक बुरी खबर भी ये सामने आ रही है कि दिल्ली गवर्नमेंट ने अब यहाँ पर रिस्क वाले देशों से आने वाले लोगों के लिए कंपलसरी होटल क्वारंटीन इशू कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, यदि आपका कोरोना वायरस का रिपोर्ट पॉजिटिव आ जाता है तो उसके बाद अब आपको सीधा होम क्वारंटीन में ना रहकर होटल क्वारंटीन करने का नियम लागू कर दिया गया है। इसके साथ साथ दोस्तों एक और बड़ी खबर यहाँ पर ऑस्ट्रिया और यूके के बीच की फ्लाइटों को लेकर भी जान लेते हैं। आपको बता दें कि बीते कल ऑस्ट्रिया के एक एयरपोर्ट पर ब्रिटेन से ट्रैवल कर रहे कई सारे पैसेंजर्स को वहां पर एंट्री नहीं करने दिया गया। आपको बता दें कि ऑस्ट्रिया की गवर्नमेंट की तरफ से ट्रैवलिंग के नए नियम लागू कर दिए गए हैं, जिस कारण से वहां पर आने वाले जो पैसेंजर्स थे उन्होंने ट्रैवलिंग गाइडलाइंस को फॉलो नहीं किया था। इसी कारण से इन सभी पैसेंजर्स को एयरपोर्ट पर ही रोक दिया गया और उन लोगों को ऑस्ट्रिया में एंट्री करने की परमिशन नहीं दी गई। इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चले कि ऑस्ट्रिया की गवर्नमेंट की तरफ से आगे आने वाले सोमवार से पूरे ऑस्ट्रिया में Lockdown लगाने की भी घोषणा की जा रही है। तो दोस्तों ये सारी लेटेस्ट अपडेट आ रही थी इस वक्त की अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों से, जिसकी जानकारी आप सभी लोगों को इस वीडियो में मिली है। ऐसी और लेटेस्ट खबरों को यदि आप रेगुलर बेसिस पर जानना चाहते हैं तो चैनल को जरूर फॉलो करके रखें, ताकि एयरलाइंस और ट्रैवलिंग से आने वाली सारी लेटेस्ट खबरों की अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे।